कैसा लग रहा है आज राम जी के दर्शन हुए?
बस गद गद हो रहे जी हम तो।
बहुत सालों से इंतजार कर रहे हैं, इतनी उम्र नहीं है, लेकिन हमारी कई पीढ़ी पहले भी करती आई। हमारा सौभाग्य है कि हमारे टाइम में ही हुआ।
और जो हमारे बुजुर्ग हैं वे नहीं देख पाए। आज 500 वर्ष बाद हमारा सपना साकार हुआ है।
कुछ लोगों ने कहा, विपक्ष के नेताओं ने, कि भैया राम जी को ही पॉलिटिकल बना दिया है, राम जी के नाम पर वोट बटोरने का काम कर रही है भाजपा और इसलिए आधे अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा की जा रही है।
अगर गिनावे तेजस्वी पर तो लिस्ट भी नहीं पड़ी जाने की, इतने बन गए जी एम्स और हॉस्पिटल, हाँ, और कॉलेज, रिसर्च सेंटर, कहने ने कोई कुछ ही कह दो, इसमें क्या है।
लिस्ट भी नहीं पढ़ी जाएगी। अरे दलित समाज के विरोधी हैं भाजपा वाले।
नहीं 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 जी नहीं, क्यों होते विरोधी? अगर विरोधी होते तो महर्षि वाल्मीकि हवाई अड्डा क्यों रखते?
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं रोहित शर्मा, आप देखना शुरू कर चुके हैं Hindustan 9 News. आप सभी ने देखा कि प्राण प्रतिष्ठा हुई और 500 सालों का इंतजार एकदम से खत्म हो गया और पूरे देश में एक ही भावना है, वो है राम के प्रति। हर कोई राम को देखना चाहता था, हर कोई इस प्राण प्रतिष्ठा को देखना चाहता था। कैसे प्राण प्रतिष्ठा होगी, कैसे ये सारी चीज़ें संभव हो पाएंगी, जो कभी कोर्ट में थी चीज़ें, या फिर बात करें जब उन्नीस सौ बानवे में ये सब हुआ था, बाबरी को ढाया गया था, तो उसके बाद किसी ने सोचा था क्या ये सब संभव हो पाएगा, इस तरह की चीज़ें हो पाएंगी? लेकिन आज संभव हो पाया है, राम की प्राण प्रतिष्ठा हो गई है। मेरे पीछे खड़े लोग हैं जो इसको उत्सव की तरह मना रहे हैं, दिवाली की तरह इसको मना रहे हैं। इनसे ही बातचीत कर लेता हूं कि ये क्या समझते हैं इस दिन को लेकर, इनका क्या समझना है। क्या नाम है जी?
प्रवीण कुमार।
प्रवीण जी, दर्शन किए राम जी के प्राण प्रतिष्ठा के बाद?
हाँ नहीं, दर्शन करने के लिए जाएंगे सत्ताईस तारीख में जी।
टीवी में देखा होगा, कैसा लगा?
टीवी में देखा जी।
सबसे पहले तो आपका रिएक्शन बताइए, सबसे पहले देखने के बाद क्या महसूस हुआ, किस तरह?
बहुत अच्छा लगा जी। इससे अच्छा क्या क्षण होगा हमारे लिए जो अब आया। बहुत सालों से इंतजार कर रहे हैं, इतनी उम्र नहीं है, लेकिन हमारी कई पीढ़ी पहले भी करती आई। हमारा सौभाग्य है कि हमारे टाइम में ही हुआ,
सौभाग्य है कि आपके समय में हो पाया।
हमारे हाँ समय में हुआ।
लेकिन इसको भी कुछ लोगों ने पॉलिटिकल इवेंट बताया है कि भैया पॉलिटिकल इवेंट है तो भाजपा ने अपना इवेंट बनाया।
वो उनकी इच्छा है जी, मैं क्या सोच रहे हैं, हमारी इच्छा नहीं है।
आपकी इच्छा नहीं है?
नहीं जी, वो पॉलिटिकल लोग, हम पॉलिटिकल लोग नहीं है।
अब अयोध्या जाने का क्या प्लान है?
अयोध्या जाएंगे जी सत्ताईस तारीख में।
सत्ताईस को जा रहे हैं?
जी जी।
अकेले जा रहे हैं, परिवार के साथ जा रहे हैं?
नहीं, अकेले जाएंगे, संगठन के साथ में जाएंगे।
अच्छा, विश्व हिंदू परिषद से हैं आप?
हाँ जी। हाँ जी, विश्व हिंदू परिषद जिला उपाध्यक्ष हूँ जी मैं।
अच्छा, जिला उपाध्यक्ष हैं।
हाँ हाँ जी।
चलिए, आप लोगों का तो बहुत संघर्ष रहा है, आपका तो बहुत स्ट्रगल भी रहा है इस चीज़ में, तो पूरा का पूरा संगठन आपका यहाँ पर है।
हाँ जी, संगठन संगठन मंत्री जी हमारे साथ में राजकुमार जी, जिला संगठन।
आप राजकुमार जी, कैसा लगा जब पहले दर्शन किए राम जी के?
जी। हम पहले भी अयोध्या गए थे और बार बार विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल स्वयं सेवक संघ का जो है और हमारे कार सेवक का संघर्ष चलता रहा।
हाँ।
कितने हमारे जो है बलिदानी हुई है इसमें, और जो हमारे बुजुर्ग हैं वे नहीं देख पाए। आज 500 वर्ष बाद हमारा सपना साकार हुआ है। आज पूरा देश, पूरा देश की बात कर रहा हूँ मैं, ये नहीं है कि कहीं एक अपने बलवा गांव की बात कर रहा हूँ, पूरा देश भगवा में है। घर घर ध्वज है भगवान जी का, श्री राम जी का, हनुमान जी का। घर घर हवन हो रहे हैं, घर घर दिए जलाए जाएंगे, शाम में दीपक जलाए जाएंगे, घर घर जो है विजय तिलक हो रहा है। इतना सुंदर जो है वातावरण है कि हमारी आने वाली पीढ़ी, जो हमारे बुजुर्ग नहीं देख पाए, जो हम देख रहे हैं, और हमारी आने वाली पीढ़ी हमेशा रामलला की जो है प्राण प्रतिष्ठा जो आज हुई है, उनके हमेशा दर्शन करते रहेगी। बड़ा ही सौभाग्य हमारा।
लेकिन इसके बाद भी कुछ लोगों ने कहा, विपक्ष के नेताओं ने, कि भैया राम जी को ही पॉलिटिकल बना दिया है, राम जी के नाम पर वोट बटोरने का काम कर रही है भाजपा और इसलिए आधे अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा की जा रही है।
प्राण प्रतिष्ठा देखिए, हमारा जो जब से ये ढांचा ढाया गया था तभी से हमारा कार्य चल रहा था। अब उनके कहने से कुछ नहीं होता। अगर आज हम इस कार्य करते तो कितने वर्ष लग जाते हमें। ढांचा ढाने के बाद ही तुरंत जो है पत्थर बनने शुरू गए होते राम जी के मंदिर के, जो कि आज तक पूरे नहीं हो पाए। ये विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल शुरू से ही अपना कार्य कर रहा है और हमेशा करता रहेगा।
चलिए, क्या नाम हो गया, कैसा लग रहा है आज राम जी के दर्शन हुए?
चैनपाल सिंह। बस गद गद हो रहे जी हम तो।
गदगद हो गए हैं।
हाँ
क्या ऐसे लगा था कि एक दिन ये मंदिर बन पाएगा जिसके बारे में सुनते थे, हम भी बचपन से सुनते ही आ रहे थे, मंदिर वहीं बनाएंगे, फिर विपक्ष कहने लगा तारीख कब बताएंगे, आज मंदिर भी बन गया है और वही विपक्ष केजरीवाल जैसे नेता कह रहे हैं कि भैया मैं पूरे परिवार के साथ जाना चाहता हूँ, जो पहले तारीख पूछते थे। कैसा लग रहा है?
सही सही। या तो विपक्ष के मुद्दे हों जी, विपक्ष तो कहेगा ही, जो पार्टी अच्छा काम करेगी विपक्ष तो उसका विरोध करेगी। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तो आज अच्छा लग रहा
या ये मोदी का ही तो है जो एक साल में दो बार दिवाली मनवा दी, मोदी की देन है बिल्कुल सौ परसेंट।
है? मोदी, मोदी को क्रेडिट दे रहे हैं, लेकिन कुछ लोग तो कह रहे हैं कि भैया आधे अधूरे मंदिर में प्रतिष्ठा कर दी, सही नहीं है,
ये तो ये तो विपक्ष हो, कुछ भी कह सकते हैं।
कुछ भी कह सकते हैं।
हाँ।
दर्शन किए मंदिर, देखा टीवी में, कैसा लगा?
जी जी जी, बहुत अच्छा जी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, खुशी में ही तो नाचा जाए जी।
अच्छा महसूस हो रहा है? देख रहा था नाच भी रहे थे आप इधर। हाँ, मैं वही देख रहा था, वो खुशी में ही
खुश खुशी क्या पार खुशी थी।
अपार खुशी थी।
हाँ जी हाँ, बिल्कुल।
लेकिन आपके ही यूपी के नेता अखिलेश जी हैं, मंदिर नहीं गए, न्योता मिलने के बाद भी कहते मैं तो जानता नहीं है विश्व हिंदू परिषद वाले कौन लोग हैं, मैं इनको नहीं जानता और जिनको जानता नहीं उनका न्योता पे मैं जाता नहीं।
नहीं, ये तो अखिलेश यादव जी की सोच है जी, इसमें हम क्या कह सके, उनकी अपनी सोच है व्यक्तिगत। लेकिन जब निमंत्रण मिला, निमंत्रण को तो निभाना चाहता, जाना चाहिए था उन्हें। श्री राम जी जो हैं, प्रभु श्री राम हम सबके आदर्श हैं, सबके आदर्श हैं। तो अखिलेश जी ने क्या गुरेज था इस बात से? जब निमंत्रण मिला, निमंत्रण तो कोई भी दे दो, विपक्ष दे, दुश्मन भी दे तो जाना चाहिए, निमंत्रण को स्वीकार करना चाहिए। ये तो उनकी सोच है अखिलेश यादव जी की।
इसमें हम क्या कह सकते हैं?
ऐसे ही कांग्रेस पार्टी ने किया, निमंत्रण मिला, बोले हम नहीं जाएंगे, हम बाद में देखेंगे। अभी भाजपा का इवेंट है ये, अभी कोई मंदिर को ऐसा बना दिया है कि वोटों का एक सहारा बना लिया है। कांग्रेस पार्टी ने भी यही चीज कह के ठुकराया निमंत्रण।
को, कांग्रेस पार्टी की भी अपनी सोच है, ये ये भी उनकी व्यक्तिगत सोच है पार्टी की, इसमें हम क्या कहेंगे। नहीं, वोटों का इवेंट कहाँ से बन गया? वोटों का तो बहुत पहले से बन रहा।
अच्छा,
ये तो बीजेपी सरकार की देन है कि उन्होंने जो है अभी तीन राज्यों में अपार जीत नहीं हुई, वहाँ का मंदिर बन गया था, जब तो मंदिर नहीं बना था, प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुई थी, तो तीन राज्यों में अपार जन अपार वो बहुमत से क्यों सरकार आई बीजेपी की? ये तो उनकी अपनी सोच है कांग्रेस की।
तो अब क्या लग रहा है, मंदिर नहीं बना था तो तीन राज्यों में बहुत बढ़िया जीत हुई है, एकदम शानदार।
हाँ
छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान तीनों जीत गए हैं। अब मंदिर बना है तो चुनाव पर क्या फर्क पड़ने वाला है?
जी जी,
अभी मुश्किल से दो महीने बचे हैं, लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं, क्या फर्क इस पे पड़े?
नहीं देखिए देखिए रोहित भाई, मेरा सोचना तो ये है, इतना अच्छा माहौल बना राम में, जो इतने वर्षों से पाँच सौ वर्षों का इंतजार जो हमारे बुजुर्ग और इतिहास बता रहा, तो देशवासियों के लिए तो गर्व की बात होनी चाहिए। जहाँ प्रभु श्री राम पैदा हुए और वहाँ विराजमान नहीं हो पाए तो कितनी कितना बड़ा वो था। और अब जो है माननीय माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में और हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री के नेतृत्व में, और जब इसे हमारे संगठन जो लगे हुए विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, जो इतने दिनों से लग रहे, अभी हमारे ए, वो अध्यक्ष जी हैं राजकुमार भाई जी, अभी आपसे बता कि जब से जब शुरुआत हुई थी, कोर्ट वगैरह में मामले चले थे, जब इसे पत्थर बनने शुरू हो गए थे जी, बहुत बड़ा विश्वास था हमारे संगठनों ने और जनता ने देश की।
विश्वास था कि एक दिन मंदिर जरूर बनेगा,
हाँ जी, तो जब ही तो बना जी, हाँ बिल्कुल बनेगा जी, जब ही तो बना, विश्वास था, जनता का विश्वास कायम रखा। क्यों जी?
विश्वास कायम रखा जनता का।
हाँ बिल्कुल रखा जी।
लेकिन कुछ लोग अब भी कह रहे हैं, तेजस्वी जैसे लोग कह रहे हैं कि भैया मंदिर क्यों बनाया है, मंदिर की जगह हॉस्पिटल बना देते, कोई कॉलेज बना देते, कोई यूनिवर्सिटी बना देते, कुछ ऐसी चीज बना,
हमारे नहीं ते, तेजस्वी ने हॉस्पिटल कॉलेज बनाएगा, इतने एम्स खुल गए और इतने कॉलेज बन गए देश में। जब से बीजेपी की सरकार है, माननीय प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में, अगर गिनावे तेजस्वी पर तो लिस्ट भी नहीं पड़ी जाने की, इतने बन गए जी एम्स और हॉस्पिटल, हाँ और कॉलेज, रिसर्च सेंटर।
लिस्ट भी नहीं पड़ी जाएगी।
कहने ने कोई कुछ ही कह दो, इसमें क्या है, कहने को किसी की जबान थोड़ा पकड़ी जाए जी।
और कांग्रेस के एक नेता है सैम पित्रोदा, वो कहते हैं मंदिर अभी देखिए प्रधानमंत्री जो है मंदिर मंदिर घूम रहे हैं, मंदिर घूमने से देश थोड़ा चलेगा।
यूनिवर्सिटी घूमिए, कॉलेज घूमिए, बच्चों से मिलिए, ऐसा कुछ कीजिए। कह रहे मंदिर मंदिर जा रहे हैं प्रधानमंत्री, ये कैसा प्रधान?
नहीं, माननीय प्रधानमंत्री जी कहाँ नहीं गए, किसी सर सेंटर में नहीं गए, किस हॉस्पिटल में नहीं गए, कहीं कॉरिडोर बने कहाँ नहीं गए। ये कहना सैम पित्रोदा जी का, ये तो बिल्कुल गलत बात है कि मंदिर मंदिर घूम रहे हैं, मंदिर तो आस्था है, क्यों जी? घूमेंगे नहीं और कहाँ घूमेंगे, क्यों जी?
तो अब आपको लग रहा है जो कहते हैं मोदी की गारंटी आजकल चल रहा है, हर चीज में कहते हैं मोदी की गारंटी,
ये तो आप देख लो, आप रोज इंटरव्यू करें, गारंटी में भी, भी कुछ शक है, क्यों जी? कुछ भी हाँ, कोई शक नहीं जी, बिल्कुल
कोई शक नहीं है। क्या तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं? नहीं बन,
बिल्कुल बिल्कुल। 2024 क्लियर, ग्रीन green signal, green signal.
क्लियर है। और जो rahul gandhi पहले घूम के गए, आपसे मुश्किल से 2 किलोमीटर दूर आपके आगे से ही गए थे निकल के इधर से, है ना?
नहीं, हमारे यहाँ से ही गए।
और फिर आप फिर मणिपुर से चल दिए वापस नया यात्रा लेकर, वो प्रधानमंत्री बनने का सपना वो भी देख रहे हैं,
हाँ जी, सपने तो सब देखे हैं, सपने तो देखने भी चाहिए, देखो खूब देखो, खुली आंखों से देखो, क्यों जी? rahul gandhi जी देख रहे हैं, बहुत अच्छा है।
हाँ, लेकिन प्रधानमंत्री नहीं बनने,
हाँ, 2024 में नहीं किसी का नंबर।
24 में नहीं नंबर है।
हाँ, नहीं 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 नहीं, ग्रीन सिग्नल।
कहते अंबानी अडानी को पूरा देश बेच दिया, दोस्त है मोदी जी के।
हाँ जी, ये तो सोच है, ये उन लोगों की सोच है, ये व्यक्तिगत सोच है लोगों की कि भाई बेच दिया वो बेच दिया। पह, पहले तो कहीं भी नहीं कहा rahul gandhi हमने, पहले इतने घोटाले हुए, इतने भ्रष्टाचार हुए, जब क्यों नहीं कहा? जब देश किसने बेच लिया था ये, क्यों जी?
क्या नाम है?
ये तो पॉलिटिकल फंड है।
राम मेहर जी।
रामेश जी, दर्शन की वाल्मीकि हैं, थोड़ा और आ गया ये आप दर्शन किए राम जी के टीवी पर देखा?
जी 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 जी, टीवी पर
पहले तो रिएक्शन बताइए कैसा लगा जब पहली बार देखा,
बहुत अच्छा, बड़ी खुशी हुई जी, दिल को बहुत तसल्ली हुई।
तसल्ली हुई?
हाँ जी, बहुत मन को शांति हुई।
बल्कि आज एक सेकंड आपको रोको, अमर रामेर भाई, हमारी ड्यूटी वाल्मीकि मंदिर में थी, हम लोगों ने हवन पूजन वहीं किया।
हाँ, अच्छा,
हाँ, सब लोगों ने शुरुआत ही वहाँ से ही हुई, महर्षि वाल्मीकि के मंदिर से।
नहीं बिल्कुल बहुत बढ़िया,
इस गांव में, इस गांव में जितने भी मंदिर थे, रोहित जी मैं आपको बताऊं, सवेरे से लोग इतने उत्सुक थे कि सवेरे ही नहा धोकर सब पहुंच गए। सब मंदिरों में विधिवत हवन पूजन हुआ।
पूरा गांव।
और उसके बाद फिर हमारे संगठन के लोग थे जिनकी इच्छा थी कि हम शोभा यात्रा निकाल लें, निकाल ली, बड़ी शांतिपूर्वक संपन्न हुई। आप थोड़ा लेट आए, अगर जब देखते, जब माहौल देखते हैं यहाँ का, और कितनी शांतिपूर्वक। हाँ जी जी,
बहुत बढ़िया। रामेर जी, आपको पता है आपके समाज का कितना बड़ा योगदान है इन सब चीज़ों में?
जी बहुत, जी जी
वाल्मीकि समाज का पूरे देश को चलाने में योगदान है, आपसे ज़्यादा योगदान मुझे नहीं लगता किसी का भी होगा।
जी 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 जी
अब ये बताइएगा कि जो ये माहौल राममय हो गया है, और अयोध्या में आपको पता है एयरपोर्ट का नाम क्या रखा गया है?
जी जी महर्षि वाल्मीकि, बड़ी खुशी है जी।
पता है?
आज तक ऐसा किसी ने किया ही नहीं।
जैसा योगी जी ने कर दिया और प्रधानमंत्री जी ने जी, ऐसे आज तक किसी ने नहीं किया जी।
ऐसा किसी ने नहीं किया। और ये तो कहते हैं, ये विपक्ष वाले कहते हैं, वो एक नारा देते हैं ओवैसी, जय भीम जय मीम, कहते हैं कि
जब हाँ जी ये तो कहते रहे ये तो वैसे ही, ये तो सब कहने की बात है जी।
कह रहे दलित समाज के विरोधी हैं भाजपा वाले।
नहीं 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 जी नहीं, क्यों होते विरोधी? अगर विरोधी होते तो महर्षि वाल्मीकि हवाई अड्डा क्यों रखते, नाम क्यों रखते उसका? सबसे पहले वाल्मीकि जी की पूजा करवाई। अगर विरोधी होते हुए क्यों करवाते उनकी पूजा? तो हमारे यहाँ तो सब पूरी यूपी में योगी आना है, योगी आना है जी।
योगी आना, और ऊपर क्या लग रहा है,
हाँ जी, प्रधानमंत्री जो है वो मोदी जी हैं, यहाँ कोई हटाता ही नहीं ये 2024 में।
मोदी जी हैं। कह रहे वाल्मीकि समाज जो दलित समाज है वो थोड़ा गड़बड़ गया है, वो थोड़ा भाजपा से दूर है।
हाँ जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है जी, सब एक है।
वो एक, वो एक नेता है, वो चंद्रशेखर रावण कहते हैं, कह रहे मंदिर नहीं जाएंगे हम, मंदिर में।
हाँ जी, कहते रहो, कहने तक केस आ रहा है। हाँ जी, हम जाएंगे साहब। अगर एक, अगर एक दो लाख में तो एक आदमी जा, क्या, क्या, क्या मंदिर नहीं बनने का, क्या नहीं होने का?
वो पूछ रहे थे कि मंदिर से क्या रोजगार मिल जाएगा?
हाँ जी नहीं नहीं, मिल गया, क्यों नहीं मिल गया, क्यों नहीं मिल गया?
हाँ, क्या मिला है?
हम, हमें तो बहुत कुछ मिला। इतनी बड़ी खुशी है कि हमारा बच्चा बच्चा श्री राम श्री राम कर रहा जी, सब छोटे बड़े एक तरफा, जय श्री राम जय श्री राम। जिसकी इंतजार हमारे बुजुर्ग भी करके मतलब चले गए कि मंदिर कब बने कब बने, वो अब बन गया हमारे सामने। उम्मीद ही थी कि ऐसा होगा, मोदी जी ने और योगी जी ने यूं काम कर दिया जी।
लेकिन रामेर जी, रामेर जी मैं भी आपसे एक ही चीज़ बताना चाहूँगा।
जी
कहीं ना कहीं पिछले 10-20 सालों में जो हम लोग ज-, जिस एज में हम पैदा हुए, जो नाइन्टीज में पैदा हुए, वो कहीं ना कहीं भटके, उनको नहीं पता कि क्या योगदान रहा आप लोगों का।
जी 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 जी
और राम को जानने में अगर आज जो सबसे बड़ी भूमिका रही वो महर्षि वाल्मीकि जी की रही, लोगों को राम जी के बारे में बताने तक की भूमि।
जी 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 बताने तक की जी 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 जी
वो नहीं होते तो कहाँ पता लगता, रिसर्च होता, पता नहीं क्या होता।
सब रामायण में लिखा है कि राम के पैदा होने से भी अठासी हजार वर्ष पहले रामायण लिख दी गई थी और उसमें राम के बारे में लिख दिया था कि ऐसे ऐसे होगा।
हम्म, हाँ, हम्म,
वाल्मीकि कोई हमारे नहीं है, वे जगत गुरु हुए हैं और जगत गुरु हैं जी।
बिल्कुल। और रामेर जी, अब आपका एक कर्तव्य और बन जाता है, आप जो आगे आपके बच्चे हैं उनको भी इस बारे में बताइए, उनको बताइए कि ये सब चीज़ क्या है।
जी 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 हाँ बिल्कुल जी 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 नहीं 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 नहीं
ऐसे किसी के बहकावे में नहीं है। कोई एक आदमी आया कहेगा हम मंदिर नहीं जाएंगे,
हाँ जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं, हम तो जाएंगे जी, सत्ताईस में जा, जा रहा पूरा संगठन जाएगा, बिल्कुल जाएगा जी, बच्चे भी जाएंगे।
पूरा संगठन जाएगा, बच्चे भी जाएंगे।
हाँ जी हाँ। अब अब हाँ दो हज़ार दो हज़ार चौदह जुड़ रहे जी,
2014 से जुड़े हुए हैं।
तो अब क्या लग रहा है कि जो चुनाव आ रहे हैं इस पे क्या फर्क पड़ने वाला है?
इस पे बहुत फर्क पड़ेगा जी, भाजपा ही भाजपा रहेगी चारों डबल।
भाजपा ही भाजपा रहे।
बिल्कुल जी बिल्कुल, हमारे कराने क्षेत्र में बिल्कुल।
और कह रहे हैं अच्छा, तो सब भाजपा भाजपा हो जाए।
हाँ जी हाँ जी, पूरी दुनिया में ही होना है।